नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूं पल्लवी रविंद्र सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे एक और वायरस के साथ। तेज बुखार से बदायूं तप रहा है। आपको बताते चले 2050 से ज्यादा, माफ करेगा, 250 से ज्यादा बच्चे बीमार चल रहे हैं। ओपीडी में मरीजों की भीषण जो है वो भीड़ लगी हुई है। मरीजों की भीड़ कतारों में बदलती जा रही है। लगातार लोगों की संख्या, संक्रमित लोगों की संख्या वहां पर बढ़ती जा रही है। और आपको ये भी बता दें कि जिले में लगभग एक हज़ार एक सौ उनसठ लोगों की मलेरिया की जांच हुई है। उनतालीस लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव मिली है, मलेरिया पाया गया। पीवी मलेरिया जो है उनतालीस लोगों में वो पाया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चलें कि लगातार कोविड के बाद एक के बाद एक केसेस सामने आते जा रहे हैं। आपको बताते चले मलेरिया के और डेंगू के, जिसको देखते हुए प्रशासन पूरी तरीके से अब सतर्क हो चला है। 250 से ज्यादा बच्चे बीमार चल रहे हैं। उनतालीस लोगों में पीवी वायरस पाया गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। एक और बड़ी खबर से आपको रूबरू कराएंगे हम। जिले में आपको बता चले बागपत में जिले में तेजी से बुखार जो है, वायरल फीवर जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। बागपत में बुखार से अब तक छह मौतें हो चुकी हैं। सिंगोली तगा में बुखार से बच्चे की मौत हुई है, तो वहीं फैजल्लापुर में बुखार के मरीज चिन्हित पाए गए हैं। कैंप में मरीजों को दवाएं वितरित की जा रही हैं। लगातार लोगों का इलाज किया जा रहा है। इस वक्त की बड़ी खबर है आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले कि एक के बाद एक केस केसेस जो है वे सामने निकल के आ रहे हैं डेंगू वायरल फीवर के, जिसको देखते हुए प्रशासन सतर्क हो चला है। और अब जो बड़ी जानकारी सामने निकल के आ पा रही है वो ये है कि मृतकों की संख्या भी बढ़ती जा रही है। तो गोरखपुर और आसपास के जिलों में भयानक बाढ़ है। सैकड़ों गांव डूबे, लाखों लोग प्रभावित हो चुके हैं। बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले कि सैकड़ों गांव टापू बन गए हैं। बीमारी अलग से वहां पर पैर पसार रही है, क्योंकि लगातार जो है वो बारिश होती जा रही है, जिसको देखते हुए अब बारिश की वजह से जल जमाव हो रहा है और अब डेंगू और वायरल फीवर जैसी बीमारियां जो हैं वो अपने पैर जमाने लगी हैं इलाके में। तो इसी को देखते हुए बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर, सैकड़ों सैकड़ों गांव अब टापू बन चुके हैं। स्थिति अत्यंत विकट है और पश्चिम में बुखार जो है उसके केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। वायरल फीवर जो है वो लगातार अपने पैर पसारता जा रहा है। बड़ी खबर आपके टेलीविजन स्क्रीन पर।
तो विस्तार से खबरों की तरफ रुख करेंगे। पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई के chief lieutenant general Faiz Hameed के अफगानिस्तान दौरे पर तालिबान ने सफाई दी। तालिबान के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि वह पाकिस्तान सहित किसी भी देश को अफगानिस्तान के आंतरिक मामलों में दखल देने की इजाजत कतई नहीं देगा। फैज़ हमीद ने तालिबानी नेता मुल्ला अब्दुल गनी बरादर से पिछले हफ्ते काबुल में मुलाकात की। कई देशों ने अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलों में पाकिस्तान के दखल को लेकर सवाल उठाए। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल पर मध्य अगस्त में तालिबान के कब्जा कर लेने के बाद लेफ्टिनेंट जनरल हमीद पहले उच्च पदस्थ विदेशी अधिकारी हैं जो अफगानिस्तान की यात्रा पर गए। तालिबान के प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि समूह पाकिस्तान सहित किसी भी देश को अफगानिस्तान के अंदरूनी मामलों में हस्तक्षेप की अनुमति नहीं देगा। तालिबान के प्रवक्ता मुजाहिद ने कहा कि तालिबान ने इस्लामाबाद को आश्वासन दिया कि अफगानिस्तान की भूमि का इस्तेमाल पाकिस्तान के खिलाफ नहीं होगा। इससे पहले पाकिस्तान की मीडिया ने खबर दी थी कि तालिबान के निमंत्रण पर लेफ्टिनेंट जनरल हमीद के नेतृत्व में वरिष्ठ अधिकारियों का एक प्रतिनिधिमंडल काबुल पहुंचा, लेकिन तालिबान ने कहा कि इस्लामाबाद ने उनकी काबुल यात्रा का प्रस्ताव दिया था। तो देश में जानलेवा कोरोना वायरस का खतरा अभी भी टला नहीं है, अभी भी बड़ी संख्या में मामले दर्ज हो रहे हैं। देश में पिछले 24 घंटों की बात करें तो इकतीस हजार दो सौ बाईस कोरोना के मामले निकलकर सामने आ चुके हैं। 290 लोगों ने कोरोना वायरस से संक्रमित होकर अपनी जान गंवा दी। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ताजा जानकारी के अनुसार जो आंकड़े सामने आए हैं 24 घंटे के, वो बयालीस हजार नौ सौ बयालीस, जिसके बाद ठीक होने वाले लोगों की संख्या बढ़कर अब तीन करोड़ बाईस लाख चौबीस हजार नौ सौ सैंतीस हो गई। वहीं अब एक्टिव केसेस घटकर जो है वो तीन लाख बानवे हजार आठ सौ चौंसठ रह गए। आंकड़ों के मुताबिक देश में कोरोना के अब तक तीन करोड़ तीस लाख अट्ठावन हजार आठ सौ तिरालीस केस सामने आए, जिनमें से अब तक चार लाख इकतालीस हजार बयालीस लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं देश में पिछले दिन कोरोना वैक्सीन की एक करोड़ तेरह लाख तिरपन हजार पाँच सौ इकहत्तर डोजेस दी गई, जिसके बाद टीकाकरण का कुल आंकड़ा उनहत्तर करोड़ नब्बे लाख बासठ हजार सात सौ छिहत्तर पर पहुंच गया। बताते चले कि देश के सभी राज्यों की तुलना में दक्षिण राज्य केरल में कोरोना के सबसे ज्यादा मामले दर्ज किए जा रहे हैं। केरल में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के उन्नीस हजार छह सौ अट्ठासी नए मामले सामने आए। वहीं अट्ठाईस हजार पाँच सौ इकसठ मरीज कोरोना से ठीक हो चुके हैं। 135 मौतें हुई हैं। राज्य में अब पॉजिटिविटी दर जो है वो सोलह दशमलव सात एक फीसदी।